आश्मान फट जा है यह हो जाए वो जा है लेकिन जो रैयालिटी है वो यह पाकिस्ताँ के T-20 वर्लकप ते दर्नाँजे बंद हो च्छे था है निय। को दस विक्टो से हरा कर फाइनल के लिए कौलिफाय का लिया और इंडिया मीडिया इंडियान प्लेयर पर परस पड़ा चलो सुनते हैं और दूसरी तरफ यहां इंडियान मीडिया इंडियान किर्केट टीम की दुलाई का रहा था वहीं पर इंडियान अवाम का कुछ ऐसा हाल था यहीं नहीं रहानी मेटोस तो तब आया जब सोचल मीडिया पर मेंज का तुफान आ गया परिंदो के शुकीन पीछे कैसे रह सकते हैं आउस्ट्रिलियन तोते मंगबाने हैं तो मंगबा लें आपके टीम वापस आ रही है पाकिस्तान को था इंतिजार इंडियन पहले ही बाहर बढ़के मारने वाले इंडियाट्स को इंग्लेंड ने सबक सिखा दिया सोचल मीडिया पर मेंज का तुफान आ गया वजीर आजम शबाश शरीफ का ट्वीट इतवार को 152 का मुकाबला 170 किसी ने इंगले शॉपनर की बैटिंग को तो तोते जाओ तोते जाओ वाले बैनर से तश्वीड दी और एक सारिफ ने तो इतना भी लिखा कि समी फैनल में हारना जम बाबे से हारना बेतर था और इस मेम ने तो सोचल मीडिया पर ढूम मचा दी और किसी ने लिखा कि इश्क मेना प्यार में जो मज़ा है इंडिया की हार में और किसी ने लिखा कि इंडिया अब भी फैनल में पहुच सकता है अगर वो मुंबई एरपर्ट का नाम बदल कर फैनल रख दे जीनियस वान रेकोड वालों का भी तंजिया ट्वीट लिखा क्या ये इस्ट्रीक का इजियस ट्रーチईज था और किसी ने लिखा कि परोसिओ ऑस्ट्रेलीन तो अत्य मँआने है तो मंगबालो आपकी टीम वापिस आ रही है और किसी ने लिखा कि मौका मौका कहने वालों को फिर कोई मौका ना मिला और इस भाई ने तो हदी कर दी मैं कर दो मंदा वाकिए जिम्बाफे से हार जा लेकिन इस तरह यह ना करें कि अगर अगर तुम लोग ने हो तो सब्सक्राइब करो वो जलाल वाला बटन है उसके भूट भैट के मारो या फिर मौमबत्ती मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए